नमस्कार दोस्तों, जानो टीवी में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि ऐसी दो चीज़ों के बारे में जिसे मूली खाने के बाद कभी नहीं खानी चाहिए। तो आइए आज हम आपको बताते हैं स्वास्थ्य संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी। सर्दी के मौसम में मूली खूब खाई जाती है, लेकिन अब मौसम बदल रहा है, इसके चलते यह धीरे धीरे कम होने लग गया है और अब फरवरी ख़त्म होने को है, अब हमें गर्मी का एहसास होने लगा है। विशेष रूप से सर्दी में गाजर, मूली जैसी सब्ज़ी हम खूब खाते हैं। मूली की बात करें तो ये हमारे पेट से जुड़ी अनेक समस्याओं को निदान करती है और एक यह कारगर सलाद एवं सब्जी के रूप में काम करती है। लेकिन क्या आप जानते हैं मूली के सेवन के बाद यदि आप कुछ ऐसी चीज़ें खा लें जिनकी वजह से आपको नुकसान हो, जो मूली आपके पेट को साफ़ करती है वह मूली आपके पेट के अंदर जहर भी बना सकती है। यदि आप ये दो चीज़ें खा लेंगे तो मूली खाने के बाद तो आपके पेट में ये एसिड और जहर बनाने का काम करेगी। तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ ऐसी दो चीज़ें जो मूली खाने के बाद कभी नहीं खानी चाहिए। पहला है संतरा। हाँ दोस्तों, संतरा। मूली खाने के बाद आप कभी भी संतरे का सेवन ना करें, क्योंकि मूली और संतरा जब एक साथ पेट में मिलते हैं तो दोनों रिएक्शन करती हैं और इन दोनों का ही एंटीऑक्सीडेंट एक दूसरे से काफ़ी भिन्न होता है। इसकी मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है, जो कि पेट में जाने के बाद जहर बना देता है। संतरे में vitamin A, B complex, amino acid, calcium, iodine, phosphorus, sodium, mineral अनेक तत्व पाए जाते हैं। ये सब मूली के साथ मिलकर रिएक्शन करते हैं, क्योंकि मूली में पोटेशियम, कॉपर, मैग्नीशियम, कैल्शियम आदि तत्व होते हैं और एक दूसरे के तत्व का मेल जो लार बनाता है वह जहर का निर्माण करने लगती है। दूसरा का चीज़ है करेला। जी हाँ, मूली खाने के बाद संतरा ना खाएं, इसके अलावा आप करेला भी ना खाएं। मूली के साथ करेला बहुत जल्दी रिएक्ट करता है, यानी उल्टा रिएक्ट करता है शरीर में, वह उसी समय पेट में जहर बनाना प्रारंभ कर देता है, जिसकी वजह से आप बहुत जल्दी बीमार हो सकते हैं और यहाँ तक कि सांस लेने में तकलीफ़ हो जाएगी, हार्ट अटैक आने की संभावना भी हो सकती है। मूली और करेले में फाइबर की प्रचुर मात्रा मिलती है। इसके अतिरिक्त इसमें vitamin A, B four, thiamine, niacin niacin की पर्याप्त मात्रा होती है, जो कि एक दूसरे के साथ रिएक्ट करने पर विपरीत असर डालती है, जिससे कि आपको इसका बहुत बुरा ही असर देखने को मिलता है। तो दोस्तों, आप मूली खाने के बाद ना ही संतरे का उपयोग करें और ना ही करेला का उपयोग करें, क्योंकि ये दोनों चीज़ें आपके लिए जहर साबित हो सकती हैं। दोस्तों, मुझे आशा है कि आपको यह।